की अकल की कमी है, एक छोटी सी कंट्री हमको धमकी दे रही है। हम तो आज अमेरिका के भी नहीं सुनते, चाइना हमको घेरेगा, हम चाइना को काउंटर करेंगे, 500 मिलियन डॉलर दे दो। इंडिया ने कहा पहले आप हमारा पुराना कर्ज चुकाओ, क्योंकि हमने उनको डॉलर्स 1.2 बिलियन का पहले ही लोन दे रखा है और इंडिया ने ठान लिया कि वो किसी को अननेसेसरी फंड नहीं देगा, सपोर्ट नहीं करेगा, सिर्फ अपने दोस्तों की हेल्प करेगा, दुश्मनों की हेल्प नहीं करेगा। सोनी शाही के साथ शाहरुख खान के बहुत लिंक है, इनके बिजनेस लिंक है, तो वो कभी भी Maldives को क्रिटिसाइज नहीं करेंगे। ये नाम के हैं कि मैंने गौरी खान से शादी कर ली, हिंदू से शादी कर ली, लेकिन इनको हिंदुओं से कोई लेना देना नहीं। ये नफरत करते हैं हिंदुओं से। Modi को गालियां देनी शुरू कर दी, हिंदुओं को गालियां देनी शुरू कर दी। एक ने तो ये कह दिया कि जब यहाँ पे इंडियंस आते हैं तो यहाँ पे बदबू फैलाते हैं, लेकिन इंडिया ये नहीं चाहता कि उसके दुश्मन बढ़े, लेकिन कोई दुश्मनी करना चाहे तो करे, हम उसको डील कर सकते हैं। अगर हम पाकिस्तान को डील कर सकते हैं, चाइना को डील कर सकते हैं, तो Maldives को भी डील कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है।
नमस्कार दोस्तों, आज सूद सर हमारे साथ है जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दे पर बात करने वाले हैं। सूद सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। जय श्री राम।
जय Shri Ram, thank you very much, शुक्रिया आपका बहुत बहुत।
Modi जी के द्वारा Lakshadweep को बढ़ावा देने के लिए और आप बॉयकॉट कर रहे हैं Maldives को भारतीय, इससे Maldives पर क्या असर पड़ेगा और भारत पर क्या असर पड़ेगा?
देखिए ऐसा है, Maldives के अंदर इलेक्शन हुए और मुइजू उनके प्रेसिडेंट इलेक्ट होके आए। इससे पहले जो Maldives के प्रेसिडेंट थे वो प्रो इंडिया थे, इंडिया का को अप्रिशिएट करते थे, इंडिया उनको जो सहायता देता था उसको अप्रिशिएट करते थे। लेकिन मोइजू एक चाइनीज एजेंट है और चाइनीज ने इनको बहुत सा पैसा दिया और इन्होंने वहां पे एक कैंपेन चलाया हेट इंडिया, और हेट इंडिया कैंपेन चला करके इन्होंने कहा जी वहां से अपनी आर्मी हटा दो। अब आर्मी ऐसा तो नहीं है नहीं कि वहां पे हजारों की आर्मी थी Maldives के अंदर, सिर्फ सत्तर आर्मी के ऑफिसर्स थे, लोग थे <coughs> जो वहां पे मालदीवियन की हेल्प करते थे। इंडिया ने इनको दो हेलीकॉप्टर्स दिए थे ताकि एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड किसी को जाना हो, अगर वहां पे इमरजेंसी हो तो उसको यूज कर सके। इवन वीआईपीज उसको यूज कर किया करते थे। और साथ में इन्होंने इनको बोट्स दी थी, उसी को आर्मी के लोग ऑपरेट करते थे। <coughs> लेकिन कहते हैं ना, कुछ लोगों को आपकी अच्छाई रास नहीं आती, वही Maldives के अंदर हुआ। और प्रेसिडेंट ने आकर के जो मीजू आए उन्होंने पीएम Modi से कहा कि आप अपने आर्मी के लोगों को यहाँ हटा दो। पीएम Modi ने कहा चलो बात कर लेंगे, क्या आपकी जरूरत है उसको रिव्यू कर लेंगे, सो एग्रीमेंट है उसको भी रिव्यू कर लेंगे, क्या आप चाहते हो, क्योंकि आप हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो, हमारे नेबर हो, इसलिए आप हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो। लेकिन इन्होंने एक कैंपेन चला दिया, हेट इंडिया कैंपेन, और पीएम Modi ने कुछ नहीं बोला। वो सिर्फ Lakshadweep चले गए, वहां पे एक दिन घूमे, केरला के अंदर गए थे, तमिलनाडु के अंदर गए थे कैंपेनिंग करने के लिए। एक दिन इन्होंने Maldives के अंदर बिता दिया और वहां के सुंदर सुंदर Lakshadweep के अंदर बिता दिया, वहां के सुंदर सुंदर बीचेस की फोटो दे दी और वहां दिखा दिया किस तरीके से आप बीचेस को एंजॉय कर सकते हैं। पीएम Modi ने लेकिन किसी भी तरीके से Maldives को क्रिटिसाइज नहीं किया। और एक के बहुत बड़ा मैसेज था पीएम Modi का कि आप हमारा जो Lakshadweep है उस पे इंडिया के जो लोग हैं वहां जाएं और टूरिज्म को प्रमोट करें, क्योंकि हमारी ड्यूटी बनती है अपनी कंट्री के अंदर जो टूरिज्म है उसको प्रमोट करने की। लेकिन Maldives के तीन मिनिस्टर, उन्होंने उल्टी सीधी स्टेटमेंट देनी शुरू कर दी।
Modi को गालियां देनी शुरू कर दी, हिंदुओं को गालियां देनी शुरू कर दी। एक ने तो ये कह दिया कि जब यहाँ पे इंडियंस आते हैं तो यहाँ पे बदबू फैलाते हैं।
हम्म।
Maldives के लोग, जो लोग, क्योंकि हमारे वहां पे एक हाई कमीशन भी है, लोग कहते हैं Maldives के लोग तो दस दिन तक नहाते भी नहीं है, गंदगी फैला रखी है उन्होंने Maldives के अंदर, छोटी सी पॉपुलेशन है, और उसके बाद इंडिया को गाली देते हैं। Maldives के अंदर जो भी डेवलपमेंट हुई है, उनके बीचेस की डेवलपमेंट हुई है या उनके अंदर प्रमोशन हुई है, वो की गई है हमारे बॉलीवुड के लोगों के द्वारा। ये वहां जाते हैं, वहां पे छुट्टियां मनाते हैं। और Maldives का जो <coughs> तो मेरा गला खराब है, मुझे इसलिए माफ कीजिएगा, वो वहां के Maldives के टूरिज्म को प्रमोट करते हैं और इसीलिए Maldives आज बहुत इंपॉर्टेंट डेस्टिनेशन बन गया टूरिज्म के लिए। लेकिन पीएम Modi ने Lakshadweep जाकर के, जो इंडिया से और ज्यादा नजदीक है, एक प्रमोशन कर दी इंडिया के टूरिज्म की, उससे Maldives के लोग चिढ़ गए और वहां पे कैंपेन चल रहा था गेट आउट इंडिया। तो इंडिया गेट आउट हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमको, हम किसी भी तरीके से Maldives पे डिपेंडेंट नहीं है किसी इशू के ऊपर, लेकिन Maldives इंडिया के ऊपर डिपेंडेंट है। जब भी Maldives के अंदर प्रॉब्लम हुई, जैसे 1988 में वहां पे एक कू हो गया था, तो उस टाइम पे राजीव गांधी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने यहाँ से दो प्लेन्स भेजे कमांडोज के और कू को डिसमेंटल कर दिया। कू किया गया था कोई एलटीटी का एक ग्रुप था, उसने किया, साथ में कुछ Maldives के लोग उसके अंदर प्रेजेंट थे। और उसके बाद जब भी Maldives में प्रॉब्लम हुई तो इंडिया ने उनको सपोर्ट किया, क्योंकि Maldives इंडिया के बैकयार्ड पे है और इंडिया चाहता है कि उसका बैकयार्ड यार्ड सेफ रहे। वैसे तो इंडिया बहुत दुश्मनी झेल रहा है पाकिस्तान से, चाइना से भी, लेकिन इंडिया ये नहीं चाहता कि उसके दुश्मन बढ़े। लेकिन कोई दुश्मनी करना चाहे तो करे, हम उसको डील कर सकते हैं। अगर हम पाकिस्तान को डील कर सकते हैं, चाइना को डील कर सकते हैं, तो Maldives को भी डील कर लेंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। पीएम Modi का जो काम था Lakshadweep को प्रमोट करने का, ये कोई Maldives के खिलाफ नहीं था, ये था इंडिया के अपने टूरिज्म टूरिज्म को डेवलप करना। और Maldives के अंदर जो सबसे ज्यादा टूरिज्म जाते हैं, दो लाख से ऊपर टूरिज्म जाते हैं हर एक टूरिस्ट में जाते हैं हर एक साल के अंदर, और उससे Maldives को हंड्रेड्स ऑफ करोड़ का बेनिफिट मिलता है। Maldives की जो मेन इकोनॉमिक की बैकबोन है वो है टूरिज्म, और उसके अंदर इंडिया का सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। एक बार यहाँ पे पानी की प्रॉब्लम हो गई थी, तो इंडिया ने यहाँ पे पानी भेजा, शिप भेजे, प्लेन भेजे, ताकि Maldives के लोगों को प्रॉब्लम ना हो। जब यहाँ पे कोविड आया तो इंडिया ने यहाँ पे फ्री कोविड की वैक्सीन डिलीवर की, और अब भी इंडिया यहाँ पे दवाइयां देता है, बहुत सी चीजें इंडिया उनको सप्लाई करता है, क्योंकि Maldives के सबसे क्लोज जो है वो है इंडिया, केरला, और Lakshadweep रास्ते में पड़ता है। लेकिन Maldives के अंदर जब इनके प्रेसिडेंट मुइज़्ज़ू पावर में आए तो इनकी पहली विजिट थी टर्की की। इंडिया और Maldives का जितना डिस्टेंस है, टर्की का डिस्टेंस उससे बारह गुना ज्यादा है, और टर्की इनको हेल्प नहीं कर पाएगा जब कहां यहाँ कोई प्रॉब्लम आएगी। जब सुनामी आई थी तब भी इंडिया ने Maldives की बहुत मदद की थी। <coughs> और दूसरी विजिट जो Maldives के प्रेसिडेंट की हुई है वो है चाइना की, और चाइना और जो डिस्टेंस है इंडिया और Maldives के बीच में और कंपेयर किया जाए तो चाइना से वो आठ गुना ज्यादा है। तो चाइना भी इमरजेंसी के अंदर यहाँ पे कोई मदद नहीं कर पाएगा। अब देखिए जैसे सी के अंदर प्रॉब्लम्स आ रही हैं, यहाँ पे हूती के रेबल्स वो अटैक कर रहे हैं, ड्रोन अटैक कर रहे हैं।
हुँ।
तो इंडिया ने यहाँ पे पाँच शिप भेजे थे अपने, इंपॉर्टेंट शिप यहाँ पे दिए थे और साथ में यूएस ने सिर्फ चार शिप भेजे हैं और सारा कंट्रोल वो इंडिया के पास है। अगर हाउदी रेबल्स या यहाँ पे जो लोग शिप्स को हाईजैक करते हैं, सोमालिया के जो हाईजैकर्स हैं, तो उसके ऊपर इंडिया आगे आता है और कोई आगे नहीं आता।
हुँ।
और इंडिया ने उस टाइम पे दस शिप अपने अरब सागर और इंडियन ओशन के अंदर डिप्लॉय कर दिए, ताकि अगर कोई भी हरकत होती है सी के अंदर तो इंडिया उसको डील करे।
हुँ।
इंडिया के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट भी है <coughs> और इंडिया इसको इंपॉर्टेंस देता भी। लेकिन Maldives के प्रेसिडेंट जिनको लगता है कि अकल की कमी है, एक छोटी सी कंट्री हमको धमकी दे रही है, हम तो आज अमेरिका के भी नहीं सुनते अगर गलत बात हो, और अगर गलत बात Maldives करेगा तो उसकी कैसे सुन लेंगे, कैसे बर्दाश्त करेंगे। इवन अब पाँच दिन की विजिट पे गए हैं चाइना के अंदर, इतनी इंपॉर्टेंट विजिट नहीं थी इनकी कि इनको चाइना इतनी इंपॉर्टेंस दे।
हुँ।
ये पाँच दिन के लिए चले गए और वहाँ पे बैठे, इनसे कोई बातचीत नहीं कर रहा। हो सकता है आखिरी एक दिन के अंदर इनसे बातचीत हो जाए और वहाँ जाके डिमांड कर रहे हैं कि जी चाइनीज को कि आप हमारी कंट्री के अंदर आके विजिट करो, लेकिन टूरिज्म के ऊपर।
टूरिज़्म।
लेकिन इंडिया ने प्रॉपर तरीके से डिसाइड कर लिया, इंडिया के लोगों ने डिसाइड कर लिया कि वो Maldives के अंदर टूरिज्म में नहीं जाएँगे। क्यों हम अपनी दुश्मन कंट्री के अंदर जाएँ टूरिज्म के लिए, क्यों हम अपनी कंट्री के अंदर टूरिज्म डेवलप ना करें। देखिए इंडिया के अंदर जो टूरिज्म है वो है रिलीजियस टूरिज्म, जैसे आपका Ram Mandir बन रहा है, यहाँ पे लोग जाएँगे टूरिज्म के लिए।
हुँ। हुँ।
और पिछले साल यहाँ पे बाईस करोड़ विजिट किए लोग विजिट किए थे आपके
महाकाल।
राम जन्मभूमि देखने के लिए।
अच्छा, राम जन्मभूमि देखने के लिए, ओके।
हाँ, सिर्फ बाईस करोड़। और इस साल उम्मीद लगाई जाती है कि ये डबल से ज्यादा हो जाएगा। इंडिया के अंदर टूरिज्म की कमी जरूर है क्योंकि यहाँ पे ज्यादातर लोग घूमते नहीं है, लेकिन अब इंडिया के अंदर टूरिज्म को इंपॉर्टेंस दी जा रही है। और जो लोग घूमना चाहते हैं बीचेस के ऊपर, उनके लिए अंडमान निकोबार आइलैंड <coughs> उनके लिए Lakshadweep भी आ गया, और बहुत से हमारी आइलैंड है, गोवा के आइलैंड है या गोवा के बीचेस हैं, केरला के बीचेस हैं, जो बहुत खूबसूरत है।
हुँ।
तो इंडिया के लोगों ने डिसाइड किया कि अब वो Maldives के अंदर नहीं जाएँगे और मुझे लगता है कि Maldives की इकोनॉमी क्रैश कर जाएगी। जब इंडियन नहीं जाएँगे तो बाकी यूरोपियन लोग भी नहीं जाएँगे यहाँ पे, ये पक्की बात है, क्योंकि कोई चाइनीज को पसंद।
इज़राइल इज़राइल ने सपोर्ट कर तो दिया सूद सर, इज़राइल ने कहा है कि हम इंडियंस के साथ हैं और Lakshadweep में जो पानी साफ करने का जो प्रोजेक्ट है, उसमें भी हम उनका साथ देंगे। एकदम से पहले कोई नहीं आया, इज़राइल आया सबसे पहले।
देखिए इसराइल की बड़ी खासियत है, इसराइल के लिए आपको कहना नहीं पड़ता कि आप हमारे साथ आओ।
हुँ।
इसराइल आप देखिए, जब भी इसराइल के अंदर प्रॉब्लम होती है तो इंडिया उसको सपोर्ट करे ना करे, लेकिन जब भी इंडिया में प्रॉब्लम होती है तो इसराइल पहली कंट्री होता है जो इंडिया के साथ स्टैंड करता है। और इसराइल ने जैसे कह दिया Lakshadweep के अंदर हम पानी साफ करेंगे, क्योंकि इसराइल के पास टेक्नोलॉजी है सी वाटर को क्लीन करने की, ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई करने की, तो वो सामने आ गया, इंडिया के साथ खड़ा हो गया एकदम। और इसके साथ साथ बहुत सी कंट्रीज, चाहे फ्रेंच हो, चाहे ऑस्ट्रेलियन हो, चाहे अमेरिकन हो, चाहे ब्रिटिश हो, ये इंडिया के साथ आएंगे। ये Maldives के अंदर विजिट करना बंद कर देंगे। <coughs> देखिए पीछे क्या हुआ था कि Maldives के अंदर कोविड के टाइम पे टूरिस्ट आने बंद हो गए, तो Maldives के अंदर एक क्राइसिस आ गया, क्योंकि थर्टी परसेंट उनकी इकोनॉमी डिपेंड करती है सिर्फ टूरिज्म के ऊपर। जब क्राइसिस आया तो इंडिया पहली कंट्री थी जिसने Maldives को सपोर्ट किया, पैसे दिए उनको, और अब वो अपने जो बीचेस हैं उनका लेवल ऊंचा करना चाहते हैं, क्योंकि जो सेवेंटी परसेंट लैंड है Maldives की वो पानी से सिर्फ एक मीटर ऊपर है, और वो चाहते हैं कि उनकी जो बीचेस या उनके जो एरिया है उसको ऊपर किया जाए। इंडिया से इन्होंने कहा हमको पाँच सौ मिलियन, पाँच सौ मिलियन डॉलर दे दो। इंडिया ने कहा पहले आप हमारा पुराना कर्ज चुकाओ, क्योंकि हमने उनको डॉलर्स वन पॉइंट टू बिलियन का पहले ही लोन दे रखा है। और इंडिया ने अब ठान लिया है कि वो किसी को अननेसेसरी फंड नहीं देगा, सपोर्ट नहीं करेगा, सिर्फ अपने दोस्तों की हेल्प करेगा, दुश्मनों की हेल्प नहीं करेगा। और Maldives ने पीएम Modi को गाली दे करके, इंडिया को गाली दे करके, सनातन धर्म को गाली दे करके इंडिया से दुश्मनी मोल ले ली है। और अब Maldives को बचाने के लिए कोई सामने नहीं आएगा, क्योंकि सिर्फ इंडिया ऐसी कंट्री थी जो Maldives की क्लोज थी, जिसने Maldives को हमेशा सपोर्ट किया है, जिसने Maldives को हमेशा हेल्प किया है।
अच्छा सूद सर, बहुत अच्छा आपने ये बताया कि पांच किस तरीके से 500 मिलियन मांगे गए थे और अब पता चला है कि 500 मिलियन के आसपास ही चाइना ने उनको दिए हैं एक ब्रिज के नाम पे या किसी भी नाम पे, और उनके कई आइलैंड को पट्टे पे ले लिया, यानी कि लीज पे ले लिया है 50-50 साल के लिए। तो वहां पे अब वो निर्माण भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, जो चाइना चाहे वो तो इन चीजों में माहिर है। तो अगर सिक्योरिटी के लिहाज से देखें तो उससे भारत पर कितना असर पड़ेगा अगर चाइना वहां पर जाता है और वहां पे आइलैंड में इस तरीके की एक्टिविटी करता है तो?
देखिए, इंडिया को हमेशा यह डर लगा रहा है चाइना से। चाइना सी के अंदर इंडिया को घेरने की कोशिश कर रहा था बहुत सालों से, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के थ्रू। जैसे उसने बांग्लादेश के अंदर अपनी चिटागोंग पोर्ट को डेवलप किया और वहां पे अपनी नेवल बेस बनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इंडिया ने उसको नाकाम कर दिया। और दूसरी तरफ आप देखिए कि श्रीलंका के जो हम्बनटोटा पोर्ट है, वहां पे भी चाइना ने उस पोर्ट को लीज पे ले लिया सौ साल के लिए। और इंडिया ने अभी एक चाइना के ऊपर प्रे-, श्रीलंका के ऊपर प्रेशर डाला था कि चाइनीज जो स्पाई शिप्स विजिट करते हैं हम्बनटोटा पोर्ट, उसको वहां पे आने ना दिया जाए, क्योंकि हमारा श्रीलंका के साथ एक एग्रीमेंट है कि एक दूसरे की सिक्योरिटी के इंटरेस्ट को हम देखेंगे। तो श्रीलंका ने चाइना को मना कर दिया कि कोई भी आपका जो सी पोर्ट, सी जो आपके स्पाई शिप्स हैं वो हमारे पोर्ट में नहीं आएंगे और एक साल का उनके ऊपर बैन लगा दिया। लेकिन अब जो Maldives ये कोशिश कर रहा है कि चाइना के वहां नेवल बेस बना दी जाए, चाइना की यही इंटेंशन है इंडिया को घेरने की, तो इंडिया इसके लिए पूरा तैयार है। वैसे देखा जाए तो मॉरिशस जो काफी दूर नहीं है यहाँ पे, वहां पे इंडिया ने अपनी नेवल बेस बना ली है अभी तक। और दूसरी तरफ जो आपका अ, अ, Lakshadweep है, यहाँ पे भी हमारे नेवल शिप्स खड़े हैं। और तीसरी तरफ कर्नाटका का, वहां पे कर्नाटका पे इंडिया ने बहुत बड़ी नेवल बेस को डेवलप कर लिया है चाइना को नजर में रखते हुए, और अंडमान निकोबार आइलैंड को भी इंडिया ने बड़े प्रॉपर तरीके से अपनी नेवल बेस बना ली है, जहां पे सबमरीन भी स्टेशन की जा सकती हैं। और इंडोनेशिया का पोर्ट है, वहां पे भी हमने अपनी नेवल बेस बना ली है। फिर ओमान का डोकम पोर्ट, वहां पे भी इंडिया ने अपनी नेवल बेस बना ली और सब बेस, बेसिस बनाई है सिर्फ चाइना को माइंड में रखते हुए। लेकिन देखिए ये चीजें चलती रहेंगी, चाइना हमको घेरेगा, हम चाइना को काउंटर करेंगे। अभी देखिए आप जैसे आपके इलेक्शंस हुए बांग्लादेश के अंदर और शेख हसीना दोबारा से पावर में आ गई, जबकि अमेरिका नहीं चाहता था शेख हसीना पावर में आए, लेकिन उसके आने के साथ उसने सबसे बड़ा thank you किसको किया, इंडिया को किया, और इससे इंडिया को फायदा हुआ। यूएस कभी भी इंडिया के इंटरेस्ट के बारे में नहीं सोचता, और इससे चाइना को नुकसान भी हुआ, क्योंकि अब शेख हसीना इंडिया की तरफ और ज्यादा इंक्लाइंड होगी, क्योंकि वो जानती है कि उसको अगर लिबरेशन दी तो इंडिया ने दी, और इंडियन आर्मी ने वहां पे इतनी सेक्रीफाइस की थी। तो देखिए Maldives का जो चाइना का, चाइना ने अपनी जो यहाँ पे एम्बेसी खोली थी वो खोली थी 2009 में, जब कांग्रेस गवर्नमेंट यहाँ पावर में थी। अगर उस टाइम पे बीजेपी गवर्नमेंट होती है, स्पेशली गवर्नमेंट होती है आपकी Modi की, तो यहाँ पे चाइनीज एम्बेसी को खुलने ही दिया जाता। और चाइनीज एम्बेसी खुलते ही चाइना ने पैसे फेंकने शुरू कर दिए। मुइजू एक बहुत करप्ट आदमी है, इनको पैसे दिए और इन्होंने अपनी कंट्री को चाइना के हाथ भेज दिया। दस आइलैंड के ऊपर इस टाइम पे चाइना काम कर रहा है, उनको जो काम रुक गया था दोबारा स्टार्ट किया जा रहा है। और इंडिया के लिए कंसर्न तो है, लेकिन हम इसको पूरे तरीके से काउंटर करेंगे, चैलेंज करेंगे। और जो चाइना की अटेम्प्ट है Maldives के अंदर घुसने की, आप देखिएगा बहुत जल्दी Maldives एक बैंकरप्ट कंट्री बन जाएगा, <coughs> क्योंकि इकोनॉमी इनके पास श्रीलंका वाला हाल, श्रीलंका को ही देखिए, जब श्रीलंका यहाँ पे प्रॉब्लम में आ गया था, यहाँ पे सब कुछ फेल हो गया था, तो श्रीलंका ने चाइना से कहा भाई जो आपने लोन दिया उसको रोल ओवर करो, क्योंकि यही आईएमएफ की डिमांड थी।
श्रीलंका वाला हाल हो जाएगा।
चाइना ने मना कर दिया, तो इंडिया ने श्रीलंका को चार बिलियन डॉलर दिए और साथ में उनको पेट्रोल दिया, साथ में एसेंशियल आइटम्स उनको भेजे, ताकि अपनी इकोनॉमी को दोबारा रिवाइव कर सके। और श्रीलंका रिवाइव कर गया। और उसके बाद उसको पता चला कि इंडिया ने मेरे को इतनी मदद की है तो इंडिया के साथ खड़ा है। उसने जो चाइनीज स्पाई शिप्स है उनको अपनी कंट्री के अंदर आने से मना कर दिया एक साल के लिए। और यही हाल Maldives का होगा। लेकिन दूसरी तरफ Maldives के जो प्रेसिडेंट थे, इनके खिलाफ वहां पे कैंपेन स्टार्ट हो चुका है।
इनको हटाने के लिए नो कॉन्फिडेंस मोशन लाई जा रही है इनके खिलाफ, क्योंकि अभी तो ये प्रेसिडेंट के इलेक्शन जीते, वहां पे एक दूसरे इलेक्शंस भी होंगे।
हम्म।
यहाँ पे आप सोचिए जैसे एमपीज के इलेक्शन होते हैं, और वहां पे अगर इनकी पार्टी को सपोर्ट मिलेगी तो ही ये पावरफुल बन पाएंगे, क्योंकि जो भी ये डिसीजन लेंगे इनके पार्लियामेंट के अंदर या सेनेट के अंदर अप्रूवल मिलनी चाहिए उसको। और अब लगता है कि ये जो अगला इलेक्शन होगा जहां पे इनके सेनेट के मेंबर या पार्लियामेंट के मेंबर को चुना जाएगा, वो ये जीत नहीं पाएंगे, क्योंकि जो पिछले प्रेसिडेंट थे इनकी पार्टी के 2013 से लेकर 2018 तक, वो भी इनके खिलाफ हो गए। और ऐसा लगता है कि ये जीत तो गए इलेक्शन, लेकिन इंडिया पूरी कोशिश करेगा कि इनका जो इलेक्शन जीता हुआ है इसको न्यूट्रलाइज कर दिया जाए, जो क्योंकि अभी 2-3 महीने के अंदर Maldives के अंदर दोबारा से इलेक्शन होने हैं, प्रेसिडेंट के इलेक्शन हो गए, जो पार्लियामेंट के इलेक्शन होंगे उसके अंदर ये उम्मीद लगाई जा रही है कि प्रो इंडिया गवर्नमेंट वहां पे मेजोरिटी में आ जाएगी और इनकी जो किया कराया वो सारा का सारा धरा रह जाएगा।
अच्छा सूद सर, ये बात तो हो गई कि वहां सिक्योरिटी से रिलेटेड, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो वहां पे लोग जाते हैं, ज्यादातर बॉलीवुड वाले वहां पे जाते हैं, उनको फ्री पैकेजेस भी दिए जाते हैं और फिर उनसे सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस कौन होता है? मिडिल क्लास फैमिली। और पर पर्सन भी अगर मिनिमम भी लगाएं तो पचास हजार के आसपास एक व्यक्ति वहां पे खर्च कर देता होगा। तो बॉलीवुड की जब बात आती है, जब हमारे प्रधानमंत्री को गाली बकी गई, धर्म पे गाली बकी गई, भारत के लोगों को गंदा बोला गया, अब उसमें तो हिंदू मुस्लिम नहीं है, लेकिन उसमें कुछ लोग ही बस बॉलीवुड से उठ के आए सामने, चाहे वो अमिताभ बच्चन, सचिन तेंदुलकर, सलमान खान, अक्षय कुमार, इन लोगों ने कहा। हालांकि सलमान खान ने तो ये चीजें घटने से पहले ही बोल दिया था, लेकिन कुछ लोग हैं जो सामने नहीं आए हैं, तो उनके पीछे का क्या कारण है? वो लोग क्या मालदीव को सपोर्ट करते हैं, इनडायरेक्टली भारत के खिलाफ है?
देखिए, मालदीव के अंदर जो भी टूरिज्म को डेवलपमेंट हुई है या प्रमोट हुआ, वो किया गया है बॉलीवुड के द्वारा। और एक पूनम करके एक मॉडल है, उसने वहां शूटिंग करनी थी, अपनी शूटिंग कैंसिल, हाँ, तो उसने अपनी शूटिंग कैंसिल कर दी।
पूनम पांडे। हम्म।
<coughs> बहुत से और ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपनी शूटिंग कैंसिल कर दी। मालदीव के अंदर डेली 8 फ्लाइटें जाया करती थी, यानी कि 1300 के करीब लोग डेली मालदीव विजिट किया करते थे। अब उसमें से ये ऐसा उम्मीद लगाई जा रही है कि अब सिर्फ 5 या 6 फ्लाइट जाएंगी जो आम लोग जाते हैं, लेकिन टूरिस्ट अब इंडिया से बिल्कुल नहीं जाएगा। और अक्षय कुमार ने तो इसके ऊपर लीड ले ली पहले कि हमें मालदीव को बायकॉट करना चाहिए।
हम्म।
और दूसरी बात है कि यहाँ पे श्रद्धा कपूर वो भी सामने आ गई, अमिताभ बच्चन भी सामने आ गया, और मैं बिल्कुल अप्रिशिएट करूंगा सलमान खान को कि उन्होंने भी इसके ऊपर एक्शन लिया, चाहे पहले लिया चाहे बाद में लिया, लेकिन एक विजन तो है। लेकिन शाहरुख खान, आमिर खान और सैफ अली खान, ये तीन ऐसे लोग हैं जो कभी भी मालदीव को क्रिटिसाइज नहीं करेंगे।
हम्म।
ये जो लोग हैं, इनका जो एजेंडा है वो इंडिया के फेवर में नहीं है, इंडिया के खिलाफ चलते हैं।
क्यों?
और <coughs> अगर आप बात करते हैं, सॉरी गला खराब है, टॉलरेट कीजिएगा मुझे आज। और अगर आप बात करते हैं आमिर खान की, आमिर खान के टर्की के साथ बड़े क्लोज रिलेशन है। टर्की वो कंट्री है जो इंडिया के अंदर डिस्टर्बेंसेस चाहती है, जो पाकिस्तान को कश्मीर के ऊपर सपोर्ट करती है। और इनके जो प्रेसिडेंट है एर्डोगन, वो एंटी इंडिया है, एंटी हिंदू है और प्रो मुस्लिम है। और आमिर खान को बहुत सपोर्ट भी करते हैं और आमिर खान उनको सपोर्ट करता है। ये वो लोग हैं जो इंडिया के अंदर टेररिज्म फैलाना चाहते हैं, टर्की जैसे लोग। और दूसरी तरफ अगर आप बात करते हैं शाहरुख खान की, शाहरुख खान की <coughs> बहुत से पाकिस्तान के लोगों के साथ बहुत क्लोज लिंक है। एक इनका कौन सा था, एक जो अमेरिका के अंदर इनका आदमी बैठा हुआ है, पाकिस्तान के आईएसआई का एजेंट टोनी अशाई, उनके ऊपर मैंने वीडियो बनाया।
टोनी अशाई,
टोनी अशाई के साथ शाहरुख खान के बहुत लिंक है, इनके बिजनेस लिंक है, तो वो कभी भी Maldives को क्रिटिसाइज नहीं करेंगे। ये नाम के हैं कि मैंने गौरी खान से शादी कर ली, हिंदू से शादी कर ली, लेकिन इनको हिंदुओं से कोई लेना देना नहीं है। ये नफरत करते हैं हिंदुओं से और ये एजेंडे पे काम करते हैं, तो ये तो Maldives को क्रिटिसाइज करेंगे नहीं। आमिर खान भी यही है। और सेम है पटौदी का बेटा, क्या नाम है उसका, सैफ अली खान, वो भी इसी टाइप के हैं।
सैफ अली खान।
लेकिन फिर भी सलमान, हमें जरूर सलमान खान का शुक्रिया करना चाहिए जैसे वो हमारे साथ खड़े हुए। और अगर आप बात करते हैं क्रिकेटर्स की, सचिन तेंदुलकर सबसे पहले आ गया है और उसके बाद पांड्या ने भी बहुत कुछ किया।
हम्म।
फिर शम, मोहम्मद शमी ने कहा कि Maldives जाने की कोई जरूरत नहीं है, आप इंडिया के अंदर आइए। तो ये लोग ग्रेटफुल है इंडिया के, क्योंकि इंडिया के अंदर पैदा हुए। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, कोहली सबसे ज्यादा प्रमोट करते हैं Maldives को। मुझे नहीं लगता कि कोहली इसको क्रिटिसाइज करेंगे Maldives को, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं जो क्रिकेट खेलते हैं कंट्री के लिए, कुछ लोग खेलते हैं क्रिकेट अपने फायदे के लिए, पैसे के लिए।
हम्म।
अगर आप तेंदुलकर की बात करें, तेंदुलकर ने हमेशा कोई आईपीएल में बड़ा रोल नहीं था उनका, इंडिया के लिए खेले, गवास्कर इंडिया के लिए खेले।
हम्म।
लेकिन मैं किस तरीके से कह सकता हूँ कि कोहली कभी इंडिया के लिए नहीं खेलता, कोहली खेलता है तो पैसे के लिए, चाहे आईपीएल है चाहे कुछ हो।
समझ गया।
और क्रिकेट तो खेलनी पड़ती है इनको, उसी की तरह से प्रमोशन होती है इनकी। लेकिन ये Maldives जाते हैं, बार बार जाता है कोहली, हर एक साल Maldives विजिट करते हैं। तो बड़ा अफसोस होता है ऐसे लोगों को।
अच्छा, कोहली की अगर बात करें, वैसे ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि बहुत सारे लोग होंगे कोहली के फैन भी होंगे, कोहली की बैटिंग को भी पसंद करते होंगे। लेकिन कोहली ने एक बात और कही थी जब उनसे एक बार इंटरव्यू में पूछा गया था कि आप तो कुछ ऐसा I don't remember exactly, उन्होंने कहा था कि मैं ये पूजा वूजा में मैं नहीं मानता। और फिर उसके बाद जब वो फ्लॉप रहे थे करीबन 6 महीने 1 साल तक, फिर वो कई जगह पे महाकाल और पता नहीं कहां-कहां पे गए थे, उसके बाद दोबारा से फॉर्म लौटी थी और फिर उन्होंने कहा था कि मैं तो मानता हूं। तो मतलब ये पहले ऐसी चीजें दिवाली पे चाहे मैसेज करना हो भैया पटाखे मत फोड़ना और बाकी त्योहारों पे कुछ नहीं कहेंगे ये और लोगों के, तो उनका थोड़ा है।
देखिए, कंट्रोवर्सी में मैं भी नहीं जाना चाहता, मेरे पास बहुत सी ऐसी चीजें हैं जो कोहली को एक्सपोज कर सकती हैं, लेकिन मैं उनकी इज्जत करूंगा जो देश के बारे में सोचेंगे। मैंने क्यों तारीफ की तेंदुलकर की, क्यों तारीफ की गवास्कर की?
हम्म।
तेंदुलकर और गवास्कर जैसा कोई प्लेयर नहीं पैदा हुआ। जब गवास्कर ने अपना क्रिकेटिंग कैरियर कैरियर शुरू किया था, शायद सोलह अठारह साल के थे, और इनका जो पहली विजिट थी वो थी इंडो आपकी वेस्ट इंडीज की। उस टाइम पे बाउंसर्स के ऊपर कोई कंट्रोल नहीं था, आप छह बाउंसर कीजिए सब चलेंगी, और उस टाइम पे हेलमेट भी नहीं थी, और गवास्कर ने उस टाइम पे बहुत चोटें भी खाई थी।
हम्म। हम्म।
पांच टेस्ट मैच की सीरीज हुई थी जो इंडिया ने शायद जीती थी या बराबर कर ली थी, सिर्फ गवास्कर की वजह से। <coughs> और आज तो आपको बाउंसर पे कंट्रोल है। उस टाइम पे जो वेस्ट इंडीज के प्लेयर थे, वेस्ली हॉल या बहुत से प्लेयर्स, आप देखिए तो एक एक शर्मा करके इसके कुछ कंपायर थे, उनको मैं किसी तरीके से जानता था, तो वो कहते थे जब भी वेस्ट इंडीज का मैच होता है तो मुझे पता ही नहीं चलता कि बॉल कहाँ गई, मैं सिर्फ शोर को देख करके उंगली उठाता था, क्योंकि वेस्ट इंडीज के बॉलर्स बाउंड्री से अपना काम स्टार्ट करते थे, भागना स्टार्ट करते थे और बॉल फेंका करते थे।
कर्टनी एम्ब्रोस। हम्म।
इतनी एनर्जी थी वेस्ट इंडीज के बॉलर के अंदर, और गवास्कर ने उसको फेस किया। और उसके बाद जो दूसरा प्लेयर आया इंडिया का वो है तेंदुलकर, जिसने डिफिकल्ट सिचुएशन के अंदर इंडिया को संभाला है।
हम्म।
ये जो आईपीएल खेलने वाले हैं ये तो बगैर देखे बॉल को घुमा देते हैं, बड़ी अच्छी बात है, तेंदुलकर बड़ा अच्छा खेलते हैं, कोई डाउट नहीं है, लेकिन नेशन भी कुछ होती है। जो आदमी, क्योंकि आपको आईपीएल से पैसे मिलते हैं, क्रिकेट से तो आपको पैसे नहीं मिलते, और इनको <coughs> टेस्ट क्रिकेट इसलिए खेलनी पड़ती है कि इनको पैसे चाहिए ताकि ये आईपीएल में पार्टिसिपेट कर सके, अदरवाइज इनको कोई इंटरेस्ट नहीं है आईपीएल में खेलने का।
बिल्कुल। आई थिंक क्रिकेट के ऊपर भी हमें एक सेशन अलग से करना ही पड़ेगा, बहुत सारी चीजें हैं उसमें भी।
और
बट अ, अभी अगर हम ओवरऑल देखें सूद सर कि भारत को थोड़ी बहुत चिंता है क्योंकि वहां पे चाइना वहां पे डेवलपमेंट कर सकता है, लेकिन भारत अपनी पूरी तैयारी कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे आपने बताया कि कई जो वॉरशिप हैं वो भी वहां पे डिप्लॉय कर दिए गए हैं सी में, तो इस टाइम पे कोई ऐसी चिंता वाली बात नहीं है।
देखिए, बात चिंता की नहीं है, लेकिन आदमी को सब चीजें दिमाग में रखनी पड़ती है। जैसे चाइना का स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, चाइना ने एक टाइम पे इंडिया को पूरा घेर लिया था, लेकिन Modi ने सारे के सारा जो इनका स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स है उसको डिफीट कर दिया था स्ट्रिंग ऑफ डायमंड से। यानी कि इंडिया ने जो वर्ल्ड में अपनी जगह जगह बेसिस बनाई, अपनी बॉर्डर के ऊपर जो हमारे <coughs> नेवल बेसिस उनको स्ट्रेंथन किया, जैसे कारवार नेवल बेस है कर्नाटका के अंदर, अंडमान निकोबार आइलैंड के अंदर जो बेस बनाई है उसका फर्क है। फिर दूसरी तरफ जो चिटागोंग पोर्ट था, जहां पे इन्होंने नेवल बेस बनाने की कोशिश कर रहा था, पीएम Modi वहां पे विजिट किए थे 2015 में, और उनको कन्विंस किया कि यहाँ पे इंडियन वारशिप्स को विजिट करने दो। फिर आपका वियतनाम का जो तारांग पोर्ट है वहां पे भी इंडिया के वारशिप्स विजिट करते हैं। फिर जैसे मैं, मैंने कहा कि ओमान का जो आपका डोकम पोर्ट है वहां पे भी इंडियन वारशिप्स इंडिया को पूरी उन्होंने परमिशन दे दी है कि अपनी यहाँ पे नेवल बेस बनाइए।
और इसी तरीके से इंडोनेशिया ने भी अपना पोर्ट दे दिया इंडिया को। तो इंडिया ने पूरा इंतजाम किया हुआ है, लेकिन ये चीजें चलती रहती हैं। एक तरफ आप पे अटैक होता है, दूसरी तरफ आप कोई उसको काउंटर करते हैं। तो हम पूरे तरीके से तैयारी कर रहे हैं, हम कोई सोए हुए नहीं है। ये इंपॉर्टेंट बात है। पीएम Modi ने कुछ नहीं कहा, सिर्फ Lakshadweep पे जाकर के बैठ गए और Maldives के धज्जियां उड़ा दी। Maldives को जो खाने पीने की चीजें होती है वो इंडिया से आती है। अगर वही सामान ये चाइना से मंगाएंगे तो इनको डबल रेट पे पड़ेगा, और अगर टर्की से मंगाएंगे तो इनको ढाई गुना पड़ेगा। और आप देखिएगा बहुत जल्दी ये जो मिजीजू हैं ये पाकिस्तान विजिट करेंगे, और जो पाकिस्तान की क्लोजेस्ट जगह है वो तीन गुना ज्यादा पड़ती है इंडिया से। पाकिस्तान क्यों बर्बाद हुआ? पाकिस्तान इंडिया से टमाटर नहीं लेगा, पाकिस्तान टमाटर लेगा तो यूएई से लेगा। वही टमाटर जो इंडिया से यूएई में जाते हैं वहां से पाकिस्तान के अंदर आते हैं। अपनी कंट्री को चलाने के लिए आपको समझ चाहिए, जो ना तो पाकिस्तान के अंदर है और ना मुइज़्ज़ू के पास है। ये एक एजेंडे पे काम करते हैं, इनको पीछे से पैसा मिला है, उस पैसे को एंजॉय कर रहे हैं और देश चाहे भाड़ में। यही हाल Maldives का होने वाला है वेरी फ्यूचर, नियर फ्यूचर के अंदर, देख लीजिएगा आप।
अच्छा, तो कुल मिला के Modi जी ने जो कहते हैं कि मिलियन डॉलर की एडवर्टाइजमेंट लोग करते हैं, वो उन्होंने सिर्फ अपनी एक दिन की विजिट से वो कई मिलियन डॉलर्स की, बिलियन डॉलर की एडवर्टाइजमेंट कर दी, वो जो पूरे वर्ल्ड में फैल गई अपने आप ही।
और एक और बात देखिए आप, बिल्कुल देखिए पूरा वर्ल्ड देख रहा है, पीएम Modi को पूरा वर्ल्ड वॉच करता है, सबसे इंपॉर्टेंट लीडर बने हैं वर्ल्ड के अंदर। और दूसरी बात है कि बॉलीवुड के लोग, उनकी हिम्मत नहीं होगी दोबारा Maldives जाने की, और अगर बॉलीवुड नहीं जाएगा तो Maldives डूब जाएगा। क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ कि 25 दिसंबर को Maldives के अंदर नारे लगने शुरू हो गए कि यहाँ पे क्रिसमस नहीं मनाया जाएगा। या तो Maldives के अंदर जो पहला नंबर था वो इंडियन का था, सेकंड नंबर यहाँ पे चाइनीज का था, उसके बाद रशियन, कैनेडियन, ब्रिटेन और बाकी लोग थे <coughs> जो सारे क्रिश्चियन है, वो भी Maldives में welcome नहीं है।
हम्म।
तो कौन जाएगा? अगर हम गंदे हैं, Modi साहब गंदे हैं, तो लोग Modi के गले क्यों लगते हैं? तुम्हारे गले तो कोई नहीं लगता। क्योंकि जो Maldives का नंबर टू प्रोफेशन है वो है आपका
सी फूड।
नहीं, सी फूड नहीं है, वो दूसरा है आपका धंधे करने का, धंधा चलता है वहां,
अच्छा, अच्छा। ओके।
वो भी बंद हो जाएगा।
ओके, चलो फिर आशा करते हैं कि अभी बहुत जो हमारे देश के लोग हैं बाहर जाते हैं, अब उनको Modi जी अ, ने जो अच्छे से दिखाया है Lakshadweep, हमारे Lakshadweep में लोग जाएंगे और हम भी यही अपील करेंगे ताकि हमारे इंडिया का भी टूरिज्म बढ़े।
देखो एक और बात है ना कि अभी जैसे आपने कहा इसराइल ने यहाँ पे पानी को कहा कि खारे पानी को हम अच्छा कर देंगे Lakshadweep के अंदर, इसराइल तो पहले खड़ा हो गया, पीएम Modi गए हैं तो पीएम Modi के जाने के बाद <coughs> इजी माई ट्रिप और जितने भी ये लोग थे इन्होंने अपनी सारी जो विजिट थी वो कैंसिल कर दी, जो बुकिंग थी कैंसिल कर दी, वहां पे होटल खाली हो गए हैं।
हम्म। हम्म। ईज़ी माई
और Maldives के अंदर हड़कंप मच गया। बीस परसेंट लोगों के जॉब चले गए हैं, क्योंकि जो मेन यहाँ पे काम था वो तो टूरिज्म का ही। और दूसरी बात है कि यहाँ पे अब होटल खाली हो गए, फ्लाइट कैंसिल हो रही है, लोगों ने जाना बंद कर दिया। और जब इंडियन जाते हैं, बॉलीवुडियन जाते हैं, तो उस देश का टूरिज्म बढ़ता है। चाइनीज के जाने के साथ किसी का टूरिज्म नहीं बढ़ता, क्योंकि हमारे साथ लिंक है आजकल। बहुत सी कंट्रीज हमारे साथ लिंक है, हमें सपोर्ट करते हैं, हमारे साथ चलती हैं, हमारे को सपोर्ट करके हमारा साथ देती है। और अगर आप हेट इंडिया कैंपेन चलाओगे तो यूरोप भी आपसे हेट करेगा।
राइट। चलिए फिर आशा करते हैं कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा विज़िट करेंगे Lakshadweep और Modi जी को जिन्होंने बका है उनके खिलाफ खड़े होंगे। बस बहुत-बहुत धन्यवाद आपका आने के लिए सूद सर और इतनी सारी जानकारी देने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।